तो हेलो दोस्तों, मैं अमन सिंह राजपूत एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे बहुत ही बेहतरीन ई लर्निंग प्लेटफॉर्म मुफ्त शिक्षा पे। जैसे कि आप सभी को पता है, हम इस चैनल पे बहुत ही इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग टॉपिक कराते रहते हैं, लगभग सभी क्लासेस के टॉपिक्स को कवर करते हैं। तो आज हम शुरू कर रहे हैं Class9 का चैप्टर सेकंड, जिसका नाम है Polynomial. तो Class9 में हम सीखेंगे कि Polynomial क्या होता है, Coefficient क्या होता है, terms क्या क्या होती है, और भी आइडेंटिटीज जो कि हम यूज करने वाले हैं, जो आगे भी यूज होगा टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ में। तो इम्पोर्टेंट वीडियो होने वाली है ये, क्योंकि ये बेस बन रहा है आप लोगों का Class9 में। क्लास टेंथ में भी Polynomial देखने को मिलेगा और बड़ी बड़ी क्लासों में भी मिलेगा, और इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी बड़ी बड़ी क्लासों में आते हैं, कंपटीशन में भी आते हैं। तो आप Class9 से ही इसे अच्छे से पढ़ते जाइए ताकि आगे कोई प्रॉब्लम ना हो। तो आज की वीडियो में सीखेंगे कि Polynomial को कैसे सॉल्व किया जाता है। ये Introduction पार्ट रहने वाला है। हम स्टार्ट करते हैं Class9 के लिए। तो चलिए सीखते हैं कुछ नया। उम्मीद है वीडियो पसंद आएगी आप लोगों को, और वीडियो को एंड तक देखेंगे और इंजॉय करेंगे वीडियो को। साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक दे के जाएंगे कि कैसी लगी वीडियो और किस टॉपिक पे वीडियो बनानी चाहिए, जिससे कि आपकी हेल्प हो सके। तो चलिए शुरू करते हैं और कुछ सीखते हैं नया। तो Polynomial की बात कर रहे हैं, हमारे चैप्टर का नाम क्या है, Polynomial. तो Polynomial होता क्या है? तो Polynomial को जानने से पहले हम terms के बारे में जानेंगे कि terms क्या होती है। ये जो terms है वो होती क्या है, terms किसे कहते हैं। तो देखिए, कोई भी अल्फाबेट और कॉन्स्टेंट को मिला के ऐसा कोई नंबर लिख दिया मैंने, कोई इक्वेशन लिख दिया, तो इसे मैं terms बोलूंगा, क्योंकि मैंने अल्फाबेट और वैल्यूज, कांस्टेंट वैल्यू को मिला के बनाया है, ठीक है। तो ये जो terms है, मान लीजिए सिंगल टर्म लिखते हैं हम, ये बस टू एक्स लिखा है, ठीक है। तो इसे, इसमें क्या है, ये जो टू है ये कांस्टेंट वैल्यू है, ये Coefficient है, कांस्टेंट, और जो x है वो क्या है, variable. आप सबको पता होगा कि ये variable है। तो terms किससे मिलके बनी होती है, कांस्टेंट वैल्यू और variable से। जो ये x के आगे जो नंबर है, कांस्टेंट वैल्यू है, उसे हम Coefficient भी बोलते हैं। अगर ये x है तो x के आगे वाला नंबर Coefficient ऑफ x होगा। अगर ये x स्क्वायर होता तो x के आगे वाला number coefficient of x square होता। तो उम्मीद है आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि terms किसे कहते हैं। Terms दो चीजों से मिलके बनी होती है, जिसे हम बोलते हैं कांस्टेंट वैल्यू या Coefficient और variable, ठीक है। Coefficient और variable को मिला के हम terms बनाते हैं। इसलिए अब ये तो हमने जान लिया कि terms क्या होती है, लेकिन ये क्यों जाना, इसको बाद में जानेंगे। इससे पहले सीखते हैं कि Polynomial होता क्या है। Polynomial, Polynomial जो है दो शब्दों से मिलकर बना होता है। देखिए जैसे आपको दिख रहा होगा Polynomial, अगर इसको तोड़ के लिखे हम तो इसमें आएगा Poly प्लस नोमियल। Polynomial को दो शब्दों से मिला के बनाया गया है, Poly और नोमियल से, ठीक है। तो Poly का मतलब क्या होता है? Many, मतलब बहुत सारे, और नोमियल का मतलब क्या होता है? terms। अब आप लोगों को समझ में आया कि सबसे पहले मैंने terms क्यों एक्सप्लेन किया, क्योंकि Polynomial जब बहुत सारे terms को हम मिला देंगे, many terms, जब बहुत सारे terms को मिला देते हैं और उससे कुछ इक्वेशन बनती है या कोई ग्राफ बनता है तो उसे हम Polynomial कहते हैं, ठीक है। तो Polynomial किसे कहते हैं? जिसमें बहुत सारे terms इंक्लूड होते हैं। Polynomial दो शब्दों से मिलकर बना है, Poly प्लस नोमियल। Poly का मतलब होता है many, अब नोमियल का मतलब होता है terms। तो Polynomial उम्मीद है समझ में आ गया होगा। अब देखिए पढ़ते हैं कि Polynomial जो है वो expression है with one and more terms का, ठीक है। नॉन जीरो Coefficient होने चाहिए जिसके। Polynomial क्या है? expression है एक या एक से ज्यादा terms के। अगर एक टर्म है मान लीजिए, इसको हम सिंगल टर्म बोलते हैं, ठीक है। अगर इसी में मैंने एक और प्लस कर दिया तो इसे दो टर्म बोलेंगे। अगर मैंने इसमें ये लिख दिया x two x square plus two x plus two, ये हो गया तीन टर्म। ऐसी एक से ज्यादा, एक या एक से ज्यादा terms जब मिलके इक्वेशन बनाती है, terms होते हैं, तो उसे हम Polynomial कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। Polynomial तो सीख लिया हमने, अब सीखते हैं Coefficient क्या होता है। अभी बताया गया था आपको कि Coefficient क्या होता है। मान लीजिए कि two x square plus four x plus two, तो इसमें Coefficient ऑफ एक्स स्क्वायर क्या है? अभी बताया गया था Coefficient का मतलब होता है गुणांक। गुणांक, गुणांक किससे बना है? देखिए गुणांक को अगर तोड़ेंगे तो ये गुना प्लस अंक से बना है, ठीक है। आप लोग सोच रहे हैं हिंदी क्लास हो रही है क्या, आप सबको तोड़ तोड़ के बता रहे हो। तो ये सबसे आसान तरीका होता है किसी भी चीज को सीखने का, प्रैक्टिकल लाइफ में यूज करने का, जिससे कि आपको Lifetime तक याद रहे। हमें रटना नहीं होता, हमें मैथ्स को फील करके समझना होता है। तो आप लोग मैथ को फील कीजिए, समझिए, ताकि आपको जिंदगी भर याद रहे। तो गुणांक मतलब Coefficient, इसे बोलते हैं Coefficient.
Coefficient किससे बना है? गुना प्लस अंक से मिलके, गुणांक, ठीक है। गुना का मतलब क्या होता है? जो मल्टीप्लाई हो रखा है। अंक का मतलब क्या होता है? जो अंक, जो नंबर है, जो नंबर मल्टीप्लाई हो रखा है उसे हम गुणांक कहते हैं। देखिए जैसे एक्स स्क्वायर का गुणांक, Coefficient क्या है, कौन सा नंबर इससे मल्टीप्लाई हो रखा है, तो आपको दिख रहा होगा कि टू जो है वो मल्टीप्लाई हो रखा है एक्स स्क्वायर से, तो लिखेंगे यहाँ पे coefficient of x square equal to two, क्योंकि टू मल्टीप्लाई हो रखा है एक्स स्क्वायर से। ऐसी अगर मैं Coefficient ऑफ एक्स पूछूं तो क्या लिखेंगे आप लोग? Coefficient ऑफ एक्स क्या होगा? तो आप देखेंगे कि x जो है किससे मल्टीप्लाई हो रखा है, तो x किससे गुना हो रखा है? चार से, तो यहां लिखेंगे हम चार, ठीक है। अब इसमें कांस्टेंट वैल्यू क्या है? कोई किसी से भी गुना नहीं हो रखा, कोई variable ही नहीं है, तो कांस्टेंट वैल्यू क्या है? टू, तो यहां लिख देंगे कांस्टेंट वैल्यू, जो कांस्टेंट है वो टू है, ठीक है। तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा, ऐसी मैं उम्मीद करता हूं कि Coefficient क्या होता है, Coefficient का मतलब क्या होता है। Coefficient को अगर संधि विच्छेद करे, अलग अलग terms में तोड़ के लिखे, तो गुना प्लस अंक होता है, और गुना का मतलब मल्टीप्लाई होता है, अंक का मतलब नंबर होता है। मतलब कि वो नंबर जो किसी भी variable से मल्टीप्लाई हो रखा है उसे हम Coefficient बोलते हैं या गुणांक बोलते हैं। एक्स स्क्वायर का Coefficient टू होगा क्योंकि टू मल्टीप्लाई हो रखा है एक्स स्क्वायर से। एक्स का Coefficient फोर होगा क्योंकि फोर मल्टीप्लाई हो रखा है एक्स से, और कोई भी variable नहीं होगा जिसके साथ उसे हम कांस्टेंट वैल्यू बोलेंगे। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और सीखते हैं अगला टॉपिक कि टाइप्स ऑफ Polynomial क्या होता है। पहले हमने पढ़ा कि टर्म क्या होता है, फिर हमने पढ़ा Polynomial क्या होता है, फिर हमने पढ़ा Coefficient क्या होता है। अब पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ Polynomial कि Polynomial जो होते हैं कितने टाइप्स के होते हैं। तो बेसिकली आपके सिलेबस में तीन टाइप के Polynomial है, ठीक है। तीन भागों में Polynomial को बांटा गया है। कौन कौन से? जिसमें एक टर्म हो, सिर्फ एक टर्म जिस Polynomial में हो उसे हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं? monomial. जिसमें एक टर्म होता है उसे हम बोलते हैं monomial, ठीक है। जिस Polynomial में एक या दो टर्म होते हैं, एक से ज्यादा टर्म होते हैं, मान लो यहां लिख देते हैं हम एक्स स्क्वायर प्लस एक्स, इसे हम क्या बोलेंगे? binomial. Binomial का मतलब क्या होता है? जिसमें दो terms होते हैं। Binomial किससे बना है? बाई प्लस नोमियल, बाई का मतलब दो होता है, जिसमें दो terms होते हैं, ठीक है। तो दो terms होंगे उसे हम बोलेंगे binomial.
ठीक है। और जिसमें तीन terms होंगे उसे क्या बोलेंगे बताइए? तीन terms को क्या बोलेंगे? कमेंट बॉक्स में कमेंट आना चाहिए, कमेंट भर भर के आना चाहिए, क्योंकि बहुत ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है और इंपॉर्टेंट सा टॉपिक है। जो तीन terms होते हैं उसे बोलते हैं trinomial. आपको इन सब चीजों को रटने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इन सब चीजों को देख के ही पता चल सकता है। जिसमें एक टर्म है उसे monomial कहते हैं, जिसमें दो terms है binomial, क्योंकि बाई का मतलब दो होता है। ऐसे जिसमें तीन terms है उसे trinomial बोलते हैं। ट्राई, ट्राई का मतलब तीन होता है, नोमियल का मतलब तभी बताया गया था कि टर्म होता है। जिसमें तीन टर्म होंगे उसे trinomial बोला जाएगा, जिसमें दो टर्म होंगे उसे binomial, और जिसमें एक टर्म होगा उसे monomial. तो उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। आप लोगों के लिए लिखा हुआ है, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले ले और नोट्स बनाते चले, ताकि एग्जाम के टाइम आपको रिवीजन करने में काफी हेल्प हो सके। वीडियो को देख के तो समझ लेंगे, लेकिन बार बार अगर आपको देखना होगा, समझना होगा, मान लीजिए आप स्कूल में बैठे हैं तो फोन तो नहीं ले जा सकते ना, तो उस नोट्स को पढ़ के आप अच्छे नंबर ला सकते हैं। तो आप नोट्स बनाते चलिए साथ साथ, और मैं आपको समझाते चलूंगा। और साथ ही साथ कमेंट करते रहिए कि आपको वीडियो कैसी लग रही है, वीडियो में कौन सा स्टेप है जो आपको समझ नहीं आ रहा, ताकि आपकी प्रॉब्लम का, आपकी समस्याओं का समाधान जल्द से जल्द किया जा सके। ठीक है, तो चलिए अब पढ़ते हैं Constant Polynomial क्या होता है। नाम से पता चल रहा है कांस्टेंट मतलब कोई नंबर होगा। अभी बताया था कांस्टेंट क्या होता है, कोई नंबर होता है। ऐसा Polynomial जिसमें कोई variable ही ना हो। जैसे देखो ये टू है, थ्री है, क्या ये Polynomial है? बिल्कुल है, Polynomial बोल सकते हैं इसे। लेकिन ये कैसा Polynomial है? कांस्टेंट है, बस नंबर है ना, variable तो है नहीं इसमें। तो आप लोग बोलेंगे कि Polynomial तो टर्म से मिलके बना होता है और ये टर्म तो है नहीं, टर्म दो चीजों से मिलके बना होता है, variable और कांस्टेंट से। तो अगर इसे देखें हम, इसको और डीप में देखें तो टू है ये, ठीक है, ये टू है, तो टू Polynomial कैसे है चलिए जानते हैं इसके पीछे का लॉजिक। ये टू है, आप लोगों को पता होगा कि अगर मैं वन की पावर जीरो लिखूं तो इसका मतलब क्या होता है, जीरो। किसी की भी पावर जीरो लिखूं तो क्या होता है, जीरो या वन, वन ना, चलो छोड़ो। यहाँ पे मैं x की पावर जीरो लिख सकता हूं, x की पावर जीरो लिखूंगा तो क्या होगा, वन। किसी की भी पावर हम जीरो करते हैं, वन की पावर जीरो कर दिया तो वन आ गया, टू की पावर जीरो मतलब वन, थ्री की पावर जीरो मतलब वन, एक्स की पावर जीरो मतलब वन, वाई की पावर जीरो मतलब वन। किसी भी किसी भी variable कांस्टेंट की पावर हम जीरो करते हैं तो उसका मतलब वन होता है। अगर मैं x की पावर जीरो लिखूं तो मान लीजिए ये टू है, ठीक है, टू को वन से मल्टीप्लाई करूंगा तभी भी टू ही आएगा, तो वन की जगह मैं x की पावर जीरो लिख सकता हूँ, क्योंकि x की पावर जीरो का मतलब वन होता है। तो ये एक टर्म बन गया ना।
ये कांस्टेंट वैल्यू हो गई और ये हो गया variable, लेकिन variable की वैल्यू तो वन है, तो पूरा नंबर कांस्टेंट है, तो इसलिए हम इसे Constant Polynomial पढ़ते हैं, ठीक है, जिसमें बस नंबर्स होते हैं, रियल नंबर्स होते हैं। जैसे सेवन हो गया, सेवन भी एक Constant Polynomial है क्योंकि इसमें कोई variable नहीं है। आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, ऐसी मैं उम्मीद करता हूँ। कांस्टेंट बहुत ही आसान सा टर्म है, कांस्टेंट मतलब कुछ नहीं हो, कोई variable हो ही ना उसमें, उसे Constant Polynomial बोलते हैं। चलिए आगे देखते हैं, Degree of a Polynomial. किसी भी Polynomial की Degree कैसे बताएंगे कि कितने Degree की है, कैसे निकालते हैं Degree. तो किसी भी Polynomial की Degree उसकी हाईएस्ट पावर होती है, उस Polynomial की हाईएस्ट पावर Degree कहलाती है उस Polynomial की। मान लीजिए मैं लिख रहा हूं x cube plus y cube, ठीक है, तो इसमें हाईएस्ट पावर कितनी है, ये तो दो variable हो गए ना, हाईएस्ट पावर कितनी है किसी भी Polynomial की, मान लीजिए ये दो Polynomial है तो हाईएस्ट पावर कितनी है, एक भी Polynomial की हाईएस्ट पावर कितनी है, तीन, तो इसकी Degree कितनी हो जाएगी, तीन। अगर मैं लिखता एक्स क्यूब प्लस वाई की power four plus x square, बोलता है कि इस Polynomial का, ये जो Polynomial दिख रहा है हमें, इसका Degree कितना होगा, हाईएस्ट पावर कितनी है, तो आपको दिख रहा होगा ये थ्री है हाईएस्ट पावर, ये टू है, ये फोर है, तो सबसे बड़ा कौन सा है, फोर, तो यहाँ पर Degree क्या हो जाएगी, फोर, ठीक है। ऐसी कोई Polynomial है two x square plus x cube plus x four plus one equal to zero. अब मैंने पूछा कि इस Polynomial का हाईएस्ट पावर कितना है, तो आप लोग क्या बोलेंगे कि इसमें x का पावर जो टू है, इसमें फोर है, इसमें थ्री है, तो सबसे बड़ा क्या होता है, फोर, तो फोर जो होगा हाईएस्ट पावर होगा, मतलब इस Polynomial की Degree फोर होनी चाहिए। अगर मैं पूछूं एक्स क्यूब का Coefficient क्या होगा, तो आप लोग क्या बताएंगे, एक्स क्यूब का Coefficient जो है टू, किससे मल्टीप्लाई हो रखा है, वो टू से मल्टीप्लाई हो रखा है, तो एक्स क्यूब का Coefficient टू होगा। एक्स सॉरी ये एक्स स्क्वायर था, एक्स स्क्वायर का Coefficient टू होगा, एक्स क्यूब का Coefficient क्या होगा, एक्स क्यूब किससे मल्टीप्लाई हो रखा है, आप लोग बोलेंगे कुछ नहीं, कुछ नहीं है, किसी से मल्टीप्लाई नहीं हो रखा, तो जीरो। लेकिन कभी भी कोई भी जो variable है वो किसी से मल्टीप्लाई नहीं हो रखा, मान लीजिए ये एक्स क्यूब है, किसी से मल्टीप्लाई नहीं हो रखा, आगे कोई नंबर नहीं दिख रहा, उसका मतलब एक होता है, जीरो नहीं। अगर इसको जीरो लिखेंगे, जीरो से मल्टीप्लाई, तो ये पूरा जीरो बन जाएगा। लेकिन अगर जीरो की जगह हम वन लिखते हैं तभी भी ये एक्स क्यूब ही रहेगा। तो मतलब अगर कोई वैल्यू आगे नहीं दी गई हो, किसी भी variable के आगे कोई वैल्यू नहीं दी गई हो, उसका मतलब वन होता है, उसका Coefficient, उसका गुणांक वन होता है। एक्स फोर का Coefficient क्या होगा, वन होगा, क्योंकि आगे कुछ वैल्यूज नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
ओके, आगे हम पढ़ेंगे कि Polynomial, उसके डिग्री के हिसाब से Polynomial वो कितने टाइप में बांटा गया है। तो बहुत सारे टाइप होते हैं Polynomial के डिग्री के अनुसार भी, लेकिन आपको तीन प्रकार के पढ़ने हैं। आपको दिख रहा होगा कि लीनियर Polynomial होता है, एक लीनियर होता है। लीनियर का मतलब क्या, जिसकी पावर, हाईएस्ट पावर कितनी होनी चाहिए, वन। अगर किसी भी Polynomial की डिग्री हाईएस्ट पावर वन होगा उसे हम लीनियर Polynomial बोलेंगे। जैसे मान लीजिए x plus y equal to four, इसे हम लीनियर बोलेंगे क्योंकि यहाँ पे x की पावर भी वन है, y की पावर भी वन है, ठीक है। अब क्या है क्वाड्रेटिक Polynomial, जिसकी हाईएस्ट पावर कितनी होनी चाहिए, टू, जिसकी डिग्री जो है वो टू होगी, हाईएस्ट डिग्री टू होगी, उसे हम क्वाड्रेटिक Polynomial बोलेंगे। जैसे three x square plus four x plus five equal to zero, तो ये क्या, इसकी हाईएस्ट पावर कितनी है, टू, तो इसे हम क्या बोलेंगे, क्वाड्रेटिक Polynomial. ऐसे क्यूबिक Polynomial देखिए, क्यूबिक Polynomial क्या होता है, जिसकी हाईएस्ट पावर या डिग्री जो होगी वो थ्री होगी, तीन हाईएस्ट डिग्री होगी, उसे हम क्यूबिक Polynomial कहते हैं, ठीक है। इसके भी एग्जांपल देख लेते हैं, जैसे देख लीजिए x cube plus two x square plus x plus one equal to zero, ठीक है। तो ये क्यूबिक Polynomial है, ठीक है। अब चलिए स्टैंडर्ड फॉर्म भी देख लेते हैं कि लीनियर Polynomial के स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होता है, क्वाड्रेटिक के क्या होते हैं और क्यूबिक के क्या होते हैं। तो स्टैंडर्ड फॉर्म देखेंगे अभी। देखिए लीनियर Polynomial का standard form a x equal to zero होता है, ठीक है। और क्वाड्रेटिक Polynomial का स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होता है, a x square plus b x plus c बराबर जीरो। क्यूबिक Polynomial का स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होता है, a x cube plus b x square plus c x plus d equal to zero. मतलब कि कोई भी Polynomial अगर इस फॉर्म में दिखे उसे हम लीनियर Polynomial बोलेंगे। अगर स्क्वायर दिखे किसी भी Polynomial में तो हम उसे क्वाड्रेटिक Polynomial बोलेंगे। अगर क्यूब दिखे तो हम उसे बोलेंगे क्यूबिक Polynomial, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है कुछ नंबर्स, ठीक है, कोई हमने इक्वेशन लिख दिया x cube plus two x square plus x plus one, तो ये हो गया क्यूबिक Polynomial. क्यों? हमने कंपेयर किया इसके स्टैंडर्ड फॉर्म से, तो एक्स क्यूब मतलब ए की वैल्यू क्या आ गई, कुछ नहीं है एक्स के आगे one, b x square, x square है, बी की जगह यहाँ पे टू लिखा है, C x, C x, C की जगह वन लिखा है क्योंकि एक्स का Coefficient क्या है वन, और यहाँ पे सी है तो सी की वैल्यू है वन, और डी की जगह कांस्टेंट वैल्यू, कांस्टेंट वैल्यू क्या है वन। तो ये हम कंपेयर करके ए बी सी डी की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। ऐसे ही इसमें ए बी सी की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं, इसमें ए की वैल्यू पता कर सकते हैं हम इस Polynomial से कंपेयर करके। तो इसलिए स्टैंडर्ड फॉर्म जानना भी काफी वो हो जाता है, इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Algebraic Identities, कौन कौन सी आइडेंटिटीज होती है आप लोगों को पता है? काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आइडेंटिटीज तो आप लोगों को याद ही होनी चाहिए, इसके बिना तो कुछ हो ही नहीं सकता इस चैप्टर में। आइडेंटिटीज आप याद करिए, रटिए, प्रैक्टिस करिए, रटना नहीं है, ठीक है। अगर याद नहीं हो रहा तो आप बार बार उसे प्रैक्टिस कीजिए, आप कहीं भी जाइए, किसी से भी पूछिए या फिर अपने दोस्तों से पूछते रहिए, ऐसा माहौल बनाइए आसपास कि आप लोगों को याद हो जाए। या फिर ऐसा कर सकते हैं कि उससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन कीजिए, प्रैक्टिस पे प्रैक्टिस कीजिए, ताकि उसको देखते ही, आइडेंटिटी को देखते ही आपके दिमाग में फॉर्मूला आ जाए, ठीक है। तो आप लोगों को ये आइडेंटिटीज याद करनी है, मैं कुछ लिखवा रहा हूँ, कुछ आइडेंटिटीज लिख रहा हूँ, उसे याद करना है ताकि हम आगे के क्वेश्चन जो हैं वो आसानी से कर सके, ठीक है। और ये आइडेंटिटीज जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्लास टेंथ में भी यूज होती है, इलेवेंथ में भी और ट्वेल्थ में भी, तो आप इसे याद ही रखेंगे, ठीक है। रिक्वेस्ट नहीं है, वार्निंग है। पहले सबसे famous identity A plus B का होल स्क्वायर, ठीक है। सभी यही पूछते हैं, क्या होता है ये? A square plus B square plus two A B. आप टू ए बी को बीच में भी लिख सकते हैं, आपकी मर्जी है। ए माइनस बी का whole square, A square plus B square minus two A B. A plus, रुक जाइए दो मिनट, एक्स प्लस ए और एक्स प्लस बी का फॉर्मूला होता है, आइडेंटिटी होती है हमारी x square plus A plus B x A B.
यही होती है क्या? यही होती है, चेक करिएगा, ठीक है। अगला होता है a plus B plus C का होल स्क्वायर, काफी इंपॉर्टेंट है। A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A. अगला होता है ए प्लस बी का whole cube, A cube plus B cube plus three A B A plus B, A minus B का होल क्यूब, ये होता है A cube minus B cube minus three A B A minus B. इसी प्रकार से आगे बढ़ते हैं, आगे देखेंगे A cube minus B cube का फॉर्मूला। पहले प्लस का देख लेते हैं। A cube plus B cube का फॉर्मूला क्या होता है, इसकी आइडेंटिटी होती है A cube plus B cube है ना, तो प्लस करेंगे आगे, यहाँ पे प्लस, फिर A square plus B square minus A B, ठीक है। अब माइनस का देख लेते हैं, A cube minus B cube, ये होता है हमारा A minus B A square plus B square plus A B. Two A B नहीं होता, ए बी होता है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना इस आइडेंटिटी में। अगली आइडेंटिटी आ जाती है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो कंपटीशन में भी पूछे जाते हैं, A cube plus B cube plus C cube, या फिर आपकी बुक में लिखा होगा X cube plus Y cube plus Z cube, ठीक है, minus three A B C. तो इसकी आइडेंटिटी होती है क्या, चलिए सीखते हैं। A plus B plus C, A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A. तो ये कुछ हमारी आइडेंटिटीज होती है आप इसे लिख लीजिए, याद कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ताकि जब मैं क्वेश्चन प्रॉब्लम सॉल्व करवाऊं, न्यूमेरिकल सॉल्व करवाऊं, एक्सरसाइज सॉल्व करें हम, तो आप लोगों को ये सारी आइडेंटिटीज याद होनी चाहिए। मैं पूछता रहूँगा कि आपको याद है कि नहीं। क्वेश्चन सॉल्व करवाने से पहले मैं पूछूंगा कि इसकी आइडेंटिटी क्या होती है, हमने पढ़ा था, तो आप लोग कमेंट करके बताते रहना है कि इसकी आइडेंटिटी ये होती है, हमें याद है, हमने याद कर लिया है, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपकी लाइफ के लिए। आप किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करेंगे तो ये सारी बेसिक से आइडेंटिटी जो है, जो आप Class9 में पढ़ रहे हैं, वो आपसे पूछे जाएंगे और वहाँ पे काफ़ी हेल्प करेगा अगर आप लोगों को ये आता है तो। तो उम्मीद है आज की वीडियो पसंद आई होगी आप लोगों को, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रही होगी वीडियो, आपको कुछ नया सीखने को मिला होगा, आपने सीखा होगा कि Polynomial किसे कहते हैं, terms क्या होती है, Polynomials के टाइप्स कितने होते हैं, Degree कैसे निकालते हैं, Coefficient कैसे निकालते हैं Polynomial की, और भी सीखा आपने कि आइडेंटिटीज जो होती है वो कैसे यूज़ किया जाता है और कैसे निकाला जाता है। तो आइडेंटिटीज आप याद करेंगे, अगली क्लास में पूछूंगा कि आइडेंटिटीज क्या-क्या है और कौन-कौन सी है, ठीक है। तो उम्मीद है आप याद करके आएंगे। मिलते हैं अगले नए वीडियो में एक्सरसाइज के साथ। जब तक मैं उम्मीद करता हूं कि आप आइडेंटिटीज याद कर लेंगे। आपका होमवर्क क्या रहेगा कि आइडेंटिटीज याद करना। तो मिलेंगे अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। पढ़ते रहिए और खेलते रहिए। मिलेंगे अगले नए वीडियो में।